हेलो एवरिवन कैसे आप लोग तो देखिए ग्लोबल बायो फ्यूल्स एक अलाइंस क्रियेट हुआ है की मुवमेंट है इसके आपके जी ट्विंटी जॉइन्ट स्टेट्मेंट का प्या मोदी ने अज़ा प्रोपोजल किया था तो देखते हैं क्या है यह रहे अपने अन्र लिए दिखते हैं क्या है इंडिया ओं सेटेड़े लांच अग्लोबल बायो फ्यूल अलाइंस जैसे इंडिया ने ग्लोबल तो अलाइंस लांच किया था वैसे ही global बायो फ्यूल लांच किया है विद प्राइमलिट नरेंजर मोजी अर्जिंग जी 20 नीशमेंस तो जोंग के प्रेजिए के लगे भालब अथनोल प्रेट रॉटल तो 20 परेसे ग्देली ग्लोबी ने लिए लिएयन्स विल्ग्साथ अधेयन इतलाइं प्लाइशा प्रेद ट्रेजी अने स्याट ब्रेसे अचिह ने कुछ ज जिल्युब्स स्ट्धिए सिल्वा निडिद प्रेसे initiating member includes argentina bangladesh brazil italy mauritia south africa and uae jojo is photo man you can hear india america bangladesh yeah argentina the launch of the global biofuel alliance mark a watershed movement in our quest towards the sustainable sustainability and clean energy i thank the member nation who have joined this alliance prime minister said to be bought buddy water in ki baat raki gai or you know na apni baat raki or wu baat maani bhi gai today the need of the are in the field of fuel blending our proposal is to take initiative at a global level to take ethanol blending in petrol up to 20 percent mr mozi said green credit initiative earlier while speaking at the g20 summit session on one earth mr mozi also proposed launching a g20 satellite mission for environment and climate observation and urge leader to work on green credit initiative or alternatively we could work on developing other blending mix the greater global good one that ensures a sustainable energy supply while also contributing to climate security mr mozi said at the session attended by the saudi arabia crown prince mohammed bin salman uk prime minister rishi shoonak and others mr mozi said energy transition is a significant need for the 21st century world considering the challenge of the climate change he said trillion of the dollars are required for an inclusive energy transition and the developed countries play a very crucial role in this developed country tabi to buy $1 dollar technology technology along with india all the countries of the global south are pleased that developed countries have आ के खिन एक्रिवाद के विंटिए आवड दर्वेविकUै टेट फिंटिएव लिलिए इन केट आप लिलिए स्ट लिलिएग लाइफ झाल किटेशिते ही हराई लीफीट्टी टी सब्सकेशब है दोलिए निलिएंटिष बिल्याइंट के लिल दिल्टूलर लाइफ जिलिए् एंड प्रडूस सटेनेबली तो इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपोर्टेंट हो जाता है चल यह देखते है सबसे पहले हमारे लिए इंपोर्टेंट जास्ट एसकेंड इस तकिन इंपनल ब्लंडिंग हो जाता है इस तबसे इन इन इकव ऐसे braистला इसलिकल में संटी परिंट था करें हो जाता है इस इस ड्रूर इंपोर्टेंट कर्णा एसके तेंडल और हमास्त इस ट्रल्द होब और के इंपोर्टेंट हो जाता है यहां पर इनर्जी ट्रांजिशन इंपर्टेंट हो जाता है ग्रीन इनिशियेटिव हो जाता है हमारे लिए इंपर्टेंट दूसरा आप देखिए जो सबसे में इस्व यहां पर था अपना ग्लोबल बायो फ्यूल अलाइंस और वह सेम लाइन पर स्टैबलिश हुए जिस पर ग्लोबल स्टैबलिश हुए तो यह कुछ चीज़ें हमारे लिए इस आर्टिकल में इंपर्टेंट हो जाती है और डेवलपिंग कंट्रीज का क्या रोल है यह तो हमने देखे लिया इस फो दो तुम लोग बस और क्या करोगे ट्रिलियंस अफ डॉलर चाहिए और डेवलप कंट्रीज कुल फिर जैर क्मिटमेंट हंड्रेड बिलियन डॉलर क्लाइमेट फाइनस होना है तो डॉलर हंड्रेड बिलियन क्लाइमेट फाइनस के लिए तो बस इतने इस आर्टिकल में 20 इतनल ब्लेंडिंग सबस्यादा इंपोर्टेंट चीज है इसमें और बाइफ्यूल ग्लोबल अलाइंस यह क्या है कब लांच हुआ यह मारे लिए इंपोर्टेंट हो जाता है एंड मोजी जी की बात रखी गई मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इंडिया ऐसे